कोरोना संक्रमण काल में इंदौर के समाज सेवी और भाजपा नेता सज्जन सिंह कुशवाहा ने मानवता और समाज सेवा की मिसाल पेश की। हाईवे से पैदल गुजरने वाले गरीब जरूरतमंद मजदूरों के लिए भोजन पानी की व्यवस्था करने के साथ ही उन्हें उनके आशियाने तक पहुंचाने का काम किया। MP news से खास चर्चा के दौरान सज्जन सिंह कुशवाहा ने मानवता की पूरी कहानी बताई। देखिए ये खास रिपोर्ट।
कौन कहता है कि आसमान में सुराख नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। कुछ ऐसे ही समाज सेवा के जज्बे के साथ इंदौर के एक युवा चेहरे ने भी लॉकडाउन के दौरान कोरोना संक्रमण काल के दरमियान अपनी भूमिका निभाई और मानव सेवा की एक मिसाल पेश की। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी से भी जुड़े हैं और समाज सेवी भी हैं श्री सज्जन सिंह कुशवाहा। फिलहाल एमपी न्यूज़ रूम में हमारे साथ मौजूद हैं। किस तरह से उन्होंने इस कोरोना संक्रमण काल को जिया है और कैसे हज़ारों की तादाद में लोगों की मदद की है, हाईवे से निकलने वाले उन तमाम मजदूर परिवारों के लिए वो मसीहा बनकर उभरे हैं और अब आने वाले दिनों में वो कैसे समाज सेवा के इस सिलसिले को, इस क्रम को जो है जारी रखने वाले हैं। सीधी बातचीत करते हैं सज्जन जी से। सज्जन जी, किस तरह से आपके मन में ये विचार आया, कब आपको लगा कि मानव सेवा ही जो है नारायण सेवा है, नर सेवा ही नारायण सेवा है, और अब तक जो समाज सेवा का क्रम है आंकड़ों के लिहाज से कितने लोगों की भलाई और कितने लोगों की समाज सेवा आप करते हैं?
देखिए महेंद्र जी, 25 मार्च से माननीय प्रधानमंत्री जी ने लॉकडाउन किया गया था हमारे भारत में, जो 14 अप्रैल तक किया गया था, उसको कंटिन्यू बढ़ाया गया। हमने ये जो समाज सेवा है करीबन 52 दिनों के तक मैंने और मेरे पूरे परिवार ने कंटिन्यू इसका बीड़ा उठाया और हमने ये सेवा कार्य किया है। हमने मजदूरों को पैदल देखा, हमने सारी होटल, ढाबे, बड़े बड़े दुकानें सब बंद थी। मजदूर महाराष्ट्र से, गुजरात से पलायन होके अपने गृह क्षेत्र जा रहे थे। लखनऊ, बिहार, पटना, झांसी के, ये अन्य अन्य जगह के लोग जा रहे थे। उनको पैदल जाते हुए देखा। पानी की बड़ी प्यास लगती थी, पानी नहीं मिलता था उन लोगों को। फिर हमने देखा कि उनके लिए पानी की प्याव लगाई, टैंकरें खड़े करे, 2-2 3-3 दिन तक भूखे थे, सारे प्रतिष्ठान बंद थे। इन कारण इनके लिए हमने खाना बनाने की व्यवस्था करी। पूरा परिवार की दिनचर्या बन गई थी कि इन लोगों के लिए खाना बनाया जाए। मेरी मम्मी, छोटे छोटे बच्चे, इनको खाना बनाते थे, खिलाते थे। फिर गाड़ियों को रोकते थे, ट्रक उनको, बस उनको, और उसके माध्यम से हम इनको इनके गृह क्षेत्र पहुंचाने का प्रयास करते थे। कोई gwalior तक बैठा देते थे, रीवा सतना तक बैठा देते थे, लखनऊ की गाड़ी भोपाल तक बैठा देते थे। ऐसा हमने प्रयास किया। और हमने करीबन मेरे 5 ट्रैक्टर जो खुद के हैं, कृषि का कार्य बंद करके, कृषि का कार्य पूर्ण भी हो चुका था, उन ट्रैक्टर को लगा के राऊ से, नेमाव रोड से, इन ट्रैक्टरों के द्वारा उनको भर के लाना, हमारे वही भोजन करवाना, फिर सभी गाड़ियों को रोकना, ट्रक को, बस को, आइसर को। इसके माध्यम से हमने करीबन 30,000 मजदूरों को उनके गृह क्षेत्र में पहुंचाने का हमने प्रयास किया। जैसे भी लॉकडाउन लगा, हमारे आस पड़ोस में बस्तियों में दिनचर्या जैसे डेली का कमाना उनका और डेली का खाना, उन लोगों को पास खाने के लिए समस्या थी। तो फिर हमारे इस बार भगवान की कृपा से गेहूं भी अच्छे हुए। मैंने और मेरे परिवार ने 300 क्विंटल गेहूं इन गरीब परिवारों में बांटने का प्रयास किया और कोई भी मेरे वार्ड में, मेरे नगर में कोई भूखा ना सोए, इसलिए मैंने करीबन 4000 परिवार तक राशन पहुंचाने का भी मैंने प्रयास किया कि ये परिवार में कोई भी व्यक्ति भूखा ना सो पाए।
आपने ऐसा भी सुना है कि आपने कई ऐसे मजदूर थे जो लॉकडाउन के दौरान जो है जहां जिन फैक्ट्रियों में काम करते थे, जिन कारखानों में वो कार्यरत थे, वहां से उन्हें वेतन नहीं मिला। आपने कैसे जो है पूरी एक कतारबद्ध तरीके से, अनुशासन वाले तरीके से जो उन्हें बुलाया और उन्हें वेतन तक दिया, ये सब कुछ आपने अपनी जेब से किया, अपने पास से किया, या इसके लिए आपको कहीं से कोई मदद प्राप्त हुई?
नहीं, देखिए, मैं देवास जा रहा था एक दिन, तो देवास से जैसे आया तो सेम इंडस्ट्रीज एक फैक्ट्री है, उसके सामने एबी रोड पे करीबन 200 परिवार के मजदूर उन डेली बैठते थे। उनको 3-2.5 महीने से वो वेतन नहीं मिला था, उनके घर पे खाने की भी प्रॉब्लम थी। फिर ऐसे में मैंने देखा, मेरी मम्मी को मैंने बताया कि मम्मी ऐसे ऐसे लोग हैं, तो मेरी मम्मी ने बोला बेटा कल तेरा जन्मदिन है, तेरे जन्मदिन पे कोई अन्य खर्चा नहीं होना चाहिए। अक्सर लोग राजनीति में होर्डिंग बैनर पोस्टर करते हैं। मेरी मम्मी ने बोला ये कार्य नहीं करेगा और इन मजदूर परिवारों तक को तू कैसे इनका एक दिन, 2 दिन, 3 दिन का वेतन दे सकता है। ऐसा मैंने फिर उन मजदूरों को मेरे जन्मदिन पे 7 जून को बुलाया और मेरी माताजी, मेरे काकोसा हुकुम और इनके हाथों से उन मजदूरों को मैंने जो भी हो सका 3 दिन की उनको राहत राशि पहुंचाने का प्रयास किया। 200 मजदूर थे परिवार, तो उनको मैंने राशि उनको पहुंचाई उन मजदूरों को।
अच्छा सज्जन जी, बताइए प्रेरणा आपको कहाँ से मिली, कब ऐसा ख्याल आया कि ये सेवा की जानी चाहिए? और ऐसे कठिन दौर में जब ज़िंदगी का फ़लसफ़ा जो है मानव समाज देख रहा है, कोरोना जैसी बीमारी जो है महामारी का रूप ले चुकी है, पूरा विश्व इसकी चपेट में है, कैसे ये ख्याल आया, प्रेरणा आखिर कहाँ से मिली इस काम की?
ये प्रेरणा तो क्या है कि एक मैंने क्षत्रिय कुल में जन्म लिया और क्षत्रिय का फर्ज होता है कि मतलब मानव सेवा करना चाहिए। और मेरी 52 जने की फैमिली, मेरे पिताजी वगैरह 5 भाई है और उनके हम 10 बेटे हैं, तो एक एकता होती है हमारे पूरे परिवार में, 52 जनों की जॉइंट फैमिली है। और ईश्वर ने मुझे बाईपास पे हो सकता है इसीलिए बिठाया गया कि एक महामारी आएगी, उस दौरान कुछ अपने को करना है। तो मेरे परिवार के, मेरे माता पिता के, मेरे दादा दादी के ऐसे संस्कार है कि सेवा करना चाहिए। उनमें बचपन से कि जैसे लक्षचंडी यज्ञ करवाना, या बहन बुआ उनको कैसे मदद कर सकता हूँ मैं उनकी शादियों में, मतलब मारुति गिफ्ट करना, ये मेरा एक शुरू से उद्देश्य रहा मतलब। और अभी इस महामारी में मेरे को लगा कि ये सेवा करनी चाहिए, तो मेरी माताजी ने और छोटे छोटे बच्चों ने ये सेवा कार्य करी। उन्होंने शाम के टाइम रामायण जी देखते थे और सुबह उठ के ही उनकी दिनचर्या बन गई थी कि मजदूरों को पोहे खिलाना, चाय पिलाना और फिर भोजन बनाना। 3 बजे तक डेली का काम ये पूरा परिवार पूरी फैमिली करती थी। और माता पिता के संस्कार हैं तो उसी के आशीर्वाद से मैंने सेवा करने का प्रयास किया।
बड़ी बात है, बड़ी सोच है, विराट हृदय है, क्योंकि बड़े दिल वाला ही जो है ऐसा कोई काम कर सकता है जो कि न केवल समाज के लिए एक मिसाल पेश करे बल्कि सही मायनों में मानव जब संघर्ष के दौर से गुजर रहा हो तब उसकी मदद करे। सज्जन जी, जीवन का लक्ष्य क्या है? क्या राजनीति में कोई शिखर को छूना चाहते हैं या ये जो सेवा की है इसके पीछे भी कोई राजनीतिक मकसद था, कोई राजनीतिक उद्देश्य रहा आपका?
नहीं, मेरा कोई राजनीतिक इसके पीछे कोई राजनीतिक उद्देश्य नहीं। मेरा यूपी बिहार के, लखनऊ के, कानपुर के लोग हैं, उनसे कोई मैं डायरेक्ट कोई चुनाव थोड़ी लूँगा तो उन लोग मुझे मतदान करने यहाँ पे आएंगे। मेरा एक मतलब ये लोग कैसे भी भूखे नहीं जाना चाहिए, हर किसी को एक उद्देश्य रहता है, पर मेरा उन मजदूरों से ऐसा कोई उद्देश्य नहीं था। लखनऊ के, बिहार के, पटना के लोग हैं, कानपुर के, जैसे एक बच्चे को मैंने छुड़वाया, एक पापा पापा करके रो रहा था, उसका मेरा क्या उद्देश्य, मैं जानता भी ना था उस बच्चे को, 14 वर्ष के बच्चे को मैंने वो वहाँ पे उसको इलाहाबाद तक पहुँचाने का मैंने प्रयास किया। तो मेरा ऐसा कोई उद्देश्य नहीं है। ठीक है, जनता की सेवा करूँ और जनता के लिए मेरा उद्देश्य है कि जब तक जीऊँ जब तक मैं जनता की सेवा करता रहूँ, ये मेरा उद्देश्य है।
अच्छा, ये बताइए कि एक किस्सा और यहाँ पर जो है अखबारों के ज़रिए सामने आया था कि कुछ महिलाएं आप तक पहुँची, पानी की समस्या थी, चूँकि गर्मी का मौसम था, बोरिंग नहीं था, तो आपने एक फ़ोन लगाया और मंत्री जी ने जो है रातों रात वहाँ पर बोरिंग करवा दिया। ये कैसे कर पाए? क्या ये राजनीतिक आपकी पहुँच या पकड़ को दिखाता है या वाकई में इसके पीछे भी कोई सेवा का भाव छुपा था?
देखिए सुनगरा जी, ऐसा कुछ नहीं, मेरा ऐसा प्रयास है, मेरे घर पे कोई भी व्यक्ति आई तो निराश नहीं जाना चाहिए। अभी जिस दिन चंद्र ग्रहण था, सूर्य ग्रहण, उस दिन मेरे यहाँ निर्मोही अखाड़ा से कुछ संत महात्मा आ गए कि हमारे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है, तो बताना नहीं चाहिए कि अपने दान पुण्य किया, पर उनकी भी मैंने सेवा करी। उसी दिन मैं बैठा था, मेरे गांव की महिलाएं आई, मैंने पूरे गांव में नल जल सभी घर शौचालय वगैरह सारी व्यवस्था, मेरे गांव में कोई चीज़ की मैंने स्ट्रीट लाइट सभी व्यवस्था करी। पर 5 परिवार की महिलाएं कि भैया आपने पूरे गांव में व्यवस्था कर दी, हमारे घर में पानी की बहुत ज़्यादा समस्या है और मतलब आपके घर में तो सभी के यहाँ बोरिंग है, वहाँ हमें पानी उपलब्ध कराया जाए। तो मैं बैठा था सुबह सुबह 9 बजे, मैंने भी जैसे भी माननीय जल संसाधन मंत्री तुलसी लाड जी को तुरंत फ़ोन किया और मैंने कहा भाई साहब बहुत ज़्यादा समस्या है, तो उस समस्या के लिए आपको बोरिंग मशीन मेरे लिए उपलब्ध कराना पड़ेगी। योगवश संयम से 2 घंटे में वो मशीन आ गई और बोरिंग प्रारंभ हो गया। बोरिंग में तो भगवान महाकाल, नर्मदा मैया, गंगा में कृपा हुई कि काफ़ी पानी हुआ। उन मोहल्ले की महिलाएं बड़ी खुश हो गई। वहाँ पे हमने टंकी लगाई और उनके पानी की व्यवस्था कर दी गई। तो ये जनता की सेवा करना चाहिए। अब इसमें कांग्रेस के कुछ लोग हैं, उनको विकास कार्य में भी अड़ंगा डालने की आदत होती है। कोई कांग्रेस के प्रवक्ता ए.के. मंसूरी जी ने इस बात को बड़ा बवाल मचाया कि आम लोगों को परमिशन नहीं मिलती है, और सज्जन सिंह कुशवाहा के कहने पे मंत्री तुलसी सिलावट जी ने तुरंत मशीन पहुंचे हुए 2 घंटे में बोरिंग कैसे मिल गया, कैसे परमिशन हो गई। तो कांग्रेस का काम है कि विकास में भी रोड़ा डालना हमेशा का।
अच्छा चलिए, राजनीतिक बातें तो यूँ बहुत सारी होती रहेंगी, लेकिन ये बताइए कि आपका लक्ष्य क्या है? क्या कोई रिकॉर्ड बनाना चाहते हैं इस तरह के कामों का? क्योंकि पूरा ब्यौरा एक आपका तैयार हो रहा है, अब तक जो सेवा का क्रम है वो लगातार अखबारों के माध्यम से, टेलीविज़न चैनल्स के माध्यम से जनता के बीच पहुंच रहा है। लक्ष्य क्या है? क्या कोई रिकॉर्ड बनाना है? रिकॉर्डधारी समाज सेवी बनना है?
नहीं, मुझे समाज सेवा करना हमेशा, वो रिकॉर्ड क्या बनाना, जो भी व्यक्ति कार्य करेगा वो हमेशा दिखेगा, उसमें रिकॉर्ड बनाना नहीं बनाना ये जनता के हाथों में रहता है और मतलब वरिष्ठ जनों के हाथ में रहता है। अब मेरा लक्ष्य है हमेशा समाज सेवा करता रहूँ।
क्या संदेश आप देना चाहेंगे?
संदेश यही देना चाहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि जिस प्रकार से अभी ये जो 20 लोगों और 50 लोगों शादी विवाह में सम्मिलित हो रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि ऐसा का ऐसा क्रम करीबन 3 वर्ष तक चलता रहे तो समाज सेवा मजबूत हो जाएगी, सभी लोगों के आर्थिक स्थिति मजबूत हो जाएगी। कोई गरीब पिता कर्ज लेकर अपनी बेटी की शादी करता है और कर्ज से दुखी हो जाता है, उसको अपनी ज़मीन बेचना पड़ती है, अन्य अन्य टके सिर पे ब्याज चुकाना पड़ता है और अपनी बेटी को झूठी शान को दिखाने के लिए ऐसी शादी विवाह करना पड़ता है। तो मैं चाहता हूँ कि जो अभी 50 लोगों के द्वारा जो शादी विवाह हो रहा है, 50 लोग मृत्यु भोज में सम्मिलित हो रहे हैं, ये क्रम कम से कम 3 वर्ष तक चलते रहे तो हमारा देश और यहाँ के किसान, अन्य सामाजिक बंधु सब मजबूत हो जाएंगे और आर्थिक खर्च से भी नहीं होगा।
चलिए, बहुत बड़ी बात है। यहाँ पर अपने नाम के मुताबिक सज्जन भी हैं, भोले भी हैं, चूँकि किसान परिवार से आते हैं, समृद्धशाली परिवार से आते हैं, लिहाजा सेवा का एक जज्बा है उनके अंदर, ललक है और तमन्ना है कुछ कर गुजरने की। चूँकि भगवा धारण किया है तो भारतीय जनता पार्टी से तो जुड़े हैं, ये लाजमी है, लेकिन पार्टी को परे रखते हुए, मानव सेवा को तरजीह देते हुए और सेवा के भाव को प्राथमिकता देते हुए सज्जन सिंह कुशवाहा जैसे जो लोग हैं वो भारत में एक उम्मीद की किरण है। और कहा यह भी जा सकता है कि जब जब ऐसे मौके आएंगे, जब जब हमारा देश किसी जंग के दौर से गुजरेगा, वर्तमान में दुश्मन देश चीन ने जो यहाँ पर नापाक हरकत की है, जो कायराना हरकत की है, उसका जवाब देने के लिए देश की सरकार भी यहाँ पर बुलंद है। और ऐसे बुलंद इरादों वाले सज्जन पूरे देश में यदि तैनात हो जाएंगे तो संघर्ष का जो दौर है वो यूं ही हंसते हंसते कट जाएगा। फिलहाल MP news room में सज्जन सिंह कुशवाहा से हम सीधी बात कर रहे थे। उम्मीद है कि इनकी ये प्रेरक कहानी और भी कई तरह के नए सज्जन को जो है हमारे देश में जन्म देगी। फिलहाल वीडियो जर्नलिस्ट अरुण यादव के साथ महेंद्र सिंह, MP news, Indore.